दोस्तों, अगर आप लोग रेडमी का मोबाइल यूज करते हैं और आप लोगों के रेडमी मोबाइल में battery प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने रेडमी मोबाइल का battery प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों के पास कोई भी रेडमी का फ़ोन हो, कोई भी एमआई का फ़ोन हो, आप लोगों को सेम ट्रिक फॉलो करना है जैसा जैसा मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर आप लोगों का मोबाइल में battery प्रॉब्लम आ रहा है, battery चार्ज नहीं हो रहा है आप लोगों के मोबाइल का battery, तो आप लोगों को क्या-क्या चेक करना है सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। आप लोगों को सबसे पहले ये, आ, ये वाला आप लोगों को चेक करना है कि ये सही है कि नहीं। आप लोगों का ये जो पिन है इसमें जो है आप लोगों का चार्ज लेता है कि नहीं। अगर ये सही है तो आप लोगों को दूसरा में अपना charging केबल चेक करना है कि आप लोगों का charging केबल ठीक है कि नहीं, ठीक है। इतना चेक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को अपने मोबाइल में अगर आप लोगों का रेडमी मोबाइल चार्ज लेता है, charging एनिमेशन शो हो रहा है, ठीक है। अगर आप लोगों का रेडमी मोबाइल में charging एनिमेशन शो हो रहा है लेकिन आप लोगों के मोबाइल का battery चार्ज नहीं हो रहा है दोस्तों, तो आप लोगों को क्या करना है, ऐसे कंडीशन में आप लोगों का battery प्रॉब्लम है, ठीक है। आप लोगों के मोबाइल का battery जो है ख़राब हो चुका है, आप लोगों को सर्विस सेंटर जाना है रेडमी का, एमआई का, और अपने मोबाइल का battery आप लोगों को चेंज करवा लेना है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आप लोगों के मोबाइल में अगर charging एनिमेशन शो हो रहा है, अगर अपने मोबाइल को चार्ज दे रहे हैं, charging एनिमेशन शो हो रहा है, लेकिन आप लोगों के मोबाइल का battery चार्ज नहीं ले रहा है दोस्तों, चार्ज नहीं हो रहा है मोबाइल का battery, ऐसे में आप लोगों का battery पूरा ख़राब हो चुका है, पूरा ख़त्म हो चुका है battery. आप लोगों को सर्विस सेंटर जाना है रेडमी का और अपने मोबाइल का battery आप लोगों को चेंज करवा लेना है। और दूसरा में आप लोगों को एक और काम करना है, अगर आप लोगों का मोबाइल ज़्यादा पुराना हो गया है तो आप लोगों को सॉफ्टवेयर चढ़ाना है, ठीक है। अपने मोबाइल में आप लोगों को सॉफ्टवेयर चढ़ाना है, जो कि मार्केट में आप लोगों को 100-200 रुपया में सॉफ्टवेयर चढ़ा देगा, ठीक है। तो इसी तरह से आप लोग अपने रेडमी मोबाइल में battery प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।